हनुमत तेरे भक्त जन फुलग रहे चहुं ओर कार्दो ऐफा अबजतन मिटे विपद घंगोर ओम नमो भगवते हनुमते नमा जै जै फ्री फिता राम जै बाला जी महराज प्रेम से बोलो फियावर राम चंद्र की जै प्यारे भक्तो हनुमान जी महराज की पूजा के लिए मंगलवार का दिन सबसे स्रेफ्ट दिन माना गया है माननेता है कि इस दिन हनुमान जी महराज की पूजा करने से सबसे जल्दी फल प्राप्त होता है आईफे में आज हम आप के लिए हनुमान जी महराज की एक आईफी अत्यंत प्रभावसाली और चमतकारी चौपाई लेकर आए हैं जिसे अगर आप सचे मम से पूरी इमानदारी के साथ प्रभु हनुमान जी महराज को सचे दिल से याद करके इस चौपाई को बोलेंगे तो प्रभु की क्रपा से आपके सारे संकट कर जाएंगे और आपके सभी बिगड़े हुए काम भी बनने लगेंगे प्यारे भग्तो वैसे तो हम सभी को रोज हनुमान चालिफा का पाठ करना चाहिए माननेता है कि नियमित इसका पाठ करने मात्र से ही जीवन की बड़ी से बड़ी परेफानी दूर हो जाती है और उस व्यक्ति पर कभी भी कोई संकट नहीं आता है वहीं प्रभु हनुमान जी महराज का साथ हमेशा हमेशा के लिए उस व्यक्ति पर बना रहता है लेकिन प्यारे भगतों अगर आप किसी कारन बफ पूरे हनुमान चालिफा का पाठ नहीं कर सकते तो आगे जो हम आपको ये अद्भुत चौपाई बताने जा रहे हैं इस एक मात्र चौपाई को बोले मात्र से ही पूरे हनुमान चालीफा के पाठ के बराबर ही फल पराप्त होगा तो प्यारे भगतों आईए जानते हैं इस अद्बुत चौपाई के बारे में लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं हनुमान जी महराज की क्रपा फदा आप पर बनी रहे तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक अवस्व करें और आगे भी ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल दा एमेस वाइफ को सब्सक्राइब करके कमें जैफरी राम लिखना बिल्कुना हो ले प्यारे भगतों आईए जानते हैं इस अद्बुत चौपाई के बारे में इस चौपाई को रोज सुबह सूरज निकलने से पहले हनुमान जी महराज के समुक बैठ कर सच्चे मम से एक सो आठ बार जब करें चौपाई है संकट कटे मिटे सब पीरा जो सुमिरे हनुमत बलबीरा प्यारे भगतों आज फे ही इस मंत रूपी चौपाई का जाब करना सुरू कर दीजिए यकीन मानिए आपके फारे कफटों का अंत सीगर ही हो जाएगा